नमस्कार दोस्तों, मैं Pooja Saraswat आपका फिर से एक बार स्वागत करती हूँ अपनी बाल विकास की तीसरी क्लास में, जिसका नाम है विकास की विभिन्न अवस्थाएँ। इससे पहले मैंने आपको टॉपिक करवाया था विकास को प्रभावित करने वाले कारक के विकास को कैसे कैसे क्या क्या प्रभाव डालता है, उसके ऊपर क्या क्या चीजें प्रभावित करती हैं उसे। तो अब मेरा नेक्स्ट टॉपिक था विकास की विभिन्न अवस्थाएँ। जैसा कि हमें पता है, जब भी बालक बड़ा होता है तो उसकी जो है विभिन्न अवस्थाओं के अनुसार वो क्रम में चलता है। मैंने बताया था विकास जो है क्रम में चलता है, तो उसकी कई अवस्थाएँ होती हैं। मूल रूप से जो अवस्थाएँ बताई जाती हैं वो तीन प्रकार से बताई जाती हैं। वो होती हैं शेष अवस्था, बाल्यावस्था तथा किशोर अवस्था। लेकिन कुछ मनोवैज्ञानिकों को अपने अपने अलग अलग मत थे, जिन्होंने पाँच में भी बांटा है, ग्यारह में भी बांटा है। तो चलिए हम आगे पढ़ लेते हैं कि किस प्रकार से किसने कैसे कैसे बांटा है। तो विभिन्न वैज्ञानिकों ने विकास की अवस्थाओं को अलग अलग प्रकार से वर्गीकृत किया। ये अवस्थाएँ इस प्रकार है। रॉस ने दो जो दी हैं अपनी अवस्थाएँ वो चार दी हैं। वो हैं शेष अवस्था कहा था उसने एक से तीन वर्ष तक, पूर्व बाल अवस्था कहा था उसने तीन से छह वर्ष तक, उत्तर बाल अवस्था उसने कहा था छह से बारह वर्ष तक तथा किशोर अवस्था को कहा था उसने बारह से अठारह वर्ष तक। उसी प्रकार हरलॉक ने भी अपनी ग्यारह अवस्थाएँ दी थी। तो उसने सबसे पहले अवस्था का नाम रखा था गर्भावस्था। गर्भावस्था मतलब जब से बच्चा माँ के गर्भ में आता है या भ्रूण में आता है तो उसे भ्रूण अवस्था या गर्भावस्था दोनों कहते हैं। तो गर्भावस्था का इसने क्या टाइम पीरियड बताया था कि गर्भाधान से जन्म तक, शेष अवस्था जन्म से दो सप्ताह तक, बचपनावस्था तीसरे सप्ताह से दो वर्ष तक, पूर्व बाल्यावस्था तीसरे वर्ष से छह वर्ष तक, उत्तर बाल्यावस्था सातवें वर्ष से बारह वर्ष तक, वयम संधि जो होती है वो होती है बारह वर्ष से चौदह वर्ष तक। ये मैंने लिखना भूल गई थी, इस वजह से मैंने ऊपर लिखा। पूर्व किशोरावस्था तेरह वर्ष से सत्रह वर्ष तक, उत्तर किशोरावस्था अठारह वर्ष से इक्कीस वर्ष तक, पूर्णावस्था इक्कीस से चालीस वर्ष तक, मध्यावस्था इक्कीस से साठ वर्ष, इकतालीस से साठ वर्ष तक और वृद्धावस्था साठ वर्ष से जो बात की जो अवस्था होती है वो क्या कहलाती है, हमारी वृद्धावस्था कहलाती है। तो चलिए इस इनका थोड़ा थोड़ा वर्णन कर लेते हैं। तो इस प्रकार वैज्ञानिकों ने विकास को विभिन्न अवस्थाओं में विभक्त किया। सबसे पहले गर्भावस्था आती है, जो मैं पहले बता चुकी हूँ, गर्भाधान से जन्म तक। उसके बाद शेष अवस्था जो थी वो क्या चलती है, जन्म से लेकर पंद्रह दिनों की अवस्था क्या कहलाती है, हमारी शेष अवस्था कहलाती है। इस अवस्था को समायोजन की अवस्था भी कहा जाता है, मतलब बच्चा इसमें क्या एडजस्टमेंट करना सीखता है। दूसरी आती है हमारी बचपना अवस्था, मतलब बचपन की अवस्था। तो यह अवस्था दो सप्ताह से होकर दो वर्ष तक चलती है।
यह अवस्था दूसरों पर निर्भर होने की होती है। संवेगात्मक विकास की दृष्टि से इस अवस्था में बच्चे के भीतर लगभग सभी प्रमुख संवेग जैसे प्रसन्नता, क्रोध, हर्ष, प्रेम, घृणा आदि विकसित हो जाते हैं। यह अवस्था संवेग प्रधान है। संवेग का मतलब क्या है? वो अगर उसे भूख लगती है तो वो अपने संवेग के द्वारा उसे प्रदर्शित करता है। अब वो बोल तो नहीं पाता दो सप्ताह का बच्चा, तो वो क्या होता है, अपने संवेगों के द्वारा वो चीज प्रदर्शित करता है कि मुझे भूख लगी है, तो वो रोना स्टार्ट कर देता है। तो यह अवस्था क्या कहलाती है? संवेग प्रधान होती है, मतलब संवेगों का इस पर बहुत ज्यादा जोर होता है। अब आती है बाल्यावस्था। ये बाल्यावस्था को दो अवस्थाओं में भी बांट दिया गया है, जैसे यह अवस्था शारीरिक व मानसिक विकास की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। मतलब जो कहते हैं ना, विकास जो होता है वो बाल अवस्था तक बहुत अच्छे नाइन्टी परसेंट विकसित हो जाता है, बालक का विकास जो होता है, और उसके बाद की अवस्थाओं में टेन परसेंट जो है वो विकसित होता रहता है। इससे पहले जो बाल्यावस्था में जो उनका मतलब बचपन अवस्था और बाल्यावस्था होती है, इनमें नाइन्टी परसेंट तक माइंड जो है विकसित हो जाता है। तो यह अवस्था शारीरिक एवं मानसिक विकास की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। यह दो भागों में बांटा गई है। पहली है पूर्व बाल्यावस्था, जो कि दो से छह वर्ष तक होती है। ये क्वेश्चन भी आ जाता है, पूर्व बाल्यावस्था कितने से कितने वर्ष तक की होती है, उसके बाद उत्तर बाल्यावस्था कितने से कितने वर्ष तक होती है। ये अभी मैं आपको छोटा छोटा करा रही हूँ, इसके बाद में इनके बड़े बड़े वर्णन हैं तो वो भी मैं आपको करवाऊंगी अलग अलग टॉपिक में। तो इस अवस्था में बालकों में जिज्ञासु मतलब जिज्ञासु मतलब जानने की इच्छा प्रकट होती है या प्रवृत्ति अधिक हो जाती है। मतलब वो क्वेश्चंस करने लगता है अपने माता पिता से, शिक्षकों से कि ऐसे कैसे हो सकता है। इस अवस्था में हम बच्चों को पागल नहीं बना सकते, वो अपने तर्क वितर्क करने लगता है, मतलब स्टार्टिंग कर देता है। तो इस अवस्था में बालकों में जिज्ञासु प्रवृत्ति अधिक हो जाती है, जिससे वह अपने माता पिता शिक्षकों से तरह तरह के सवाल करता है। बालावस्था में जो है वो अपने समूह भी बनाने लगता है, मतलब दोस्तों को बनाने लगता है। तो बालावस्था में बालकों में समूह प्रवृत्ति का भी विकास होता है। बच्चे साथियों के साथ रहना और खेलना अधिक पसंद करते हैं। अब आती है वयम संधि। वयम संधि क्या होती है? एक महत्वपूर्ण संधि है, ज्यादातर वैसे पूछी नहीं जाती, पर इसे एक महत्वपूर्ण दर्जा दिया गया है, क्योंकि जो बाल्यावस्था और किशोर अवस्था के बीच का जैसे सेतु बोल सकते हैं कि जोड़ने की जो कड़ी होती है वह, वह वही वयम संधि कहलाती है। किसी किसी बुक में वयम संधि को ही जो है पूर्व किशोरावस्था या किशोरावस्था का नाम दिया गया है, तो कंफ्यूज ना हो। तो वयम संधि क्या होती है? वयम संधि बाल्यावस्था और किशोरावस्था को मिलाने में सेतु का कार्य करती है। यह अवस्था बहुत कम समय की होती है, लेकिन शारीरिक विकास की दृष्टि से यह क्या होती है, महत्वपूर्ण अवस्था है। इस अवस्था की प्रमुख विशेषता है यौन अंगों की परिपक्वता का विकास। बालिकाओं में यह 11 से 13 वर्ष के बीच प्रारंभ हो जाती है और बालकों में 12 से 13, मतलब जो लड़कियां होती हैं उनमें 11 से 13 वर्ष तक ये विकसित हो जाती है और जो मतलब प्रारंभ हो जाती है, और बालकों में जो है 12 से 13 वर्ष के बीच में ये प्रारंभ हो जाती है।
इसके बाद आती है किशोरावस्था। ये भी दो भागों में बांटी गई है। यह अवस्था तेरह वर्ष से इक्कीस वर्ष तक चलती है। इस अवस्था में दो भागों में बांटा गया है। पूर्व किशोर अवस्था जो कि तेरह से सोलह वर्ष तक होती है, उत्तर किशोर अवस्था जो कि सत्रह से इक्कीस वर्ष तक होती है। इस अवस्था में बालकों में समस्या की अधिकता मतलब बालक जो है ना सोचने ज़्यादा लगते हैं अपने कार्यों को मतलब बाल अवस्था तो उनका बचपन अवस्था भी निकल जाता है, इस अवस्था में जो है कठिनाई जो है इस अवस्था में ही आने लगती है। तो इस अवस्था में बालकों में समस्या की अधिकता, कल्पना की अधिकता सोचने ज़्यादा लगता है, सामाजिक अस्थिरता होती है। इस अवस्था में किशोरों को शारीरिक एवं मानसिक समायोजन में अधिक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। शारीरिक और मानसिक परिवर्तन के फलस्वरूप उनके संवेगात्मक, सामाजिक और नैतिक जीवन का स्वरूप भी परिवर्तित हो जाता है। अब आती है पूर्णावस्था, जो 21 से 40 वर्ष तक की होती है। और ये पूर्णावस्था जो होती है, इक्कीस बाद की जो इक्कीस साल के बाद की जो अवस्था होती है पूर्णावस्था, इसमें क्या हम जो है लक्ष्यों को प्राप्त करने की कोशिश करते हैं, है ना। तो क्या हम सोच लेते हैं हमें ये बनना है, तो ये क्या होती है पूर्णावस्था के अंदर अंतर्गत आती है। तो 21 से 40 वर्ष तक की ये अवस्था होती है। लक्ष्यों को पाने की कोशिश की जाती है इसमें, या पारिवारिक जीवन में प्रवेश की अवस्था होती है। और इसीलिए 21 साल की आयु को ही शादी के लिए सबसे अच्छी वो, मतलब 21 साल के बाद की जो आयु मानी जाती है शादी के लिए, इसी वजह से मानी जाती है कि वो प्रारंभिक जीवन जो अपने पारिवारिक जीवन है वो अच्छे से और समझदारी से उसे प्रवेश करता है। तो और मध्यावस्था इकतालीस से साठ वर्ष तक शारीरिक व मानसिक परिवर्तन होने लगते हैं। इस समय व्यक्ति सुख, शांति व प्रतिष्ठा से जीने की कामना करता है। अब आते हैं वृद्धावस्था, ओल्ड एज। जीवन की अंतिम अवस्था वृद्धावस्था है, जो 60 वर्ष से प्रारंभ होकर जीवन के अंत समय तक मानी जाती है। यह अवस्था ह्रास की अवस्था है, मतलब भूलने की क्षमता ज्यादा हो जाती है, भूलने लगता है, बच्चों जैसे व्यवहार करने लगते हैं वृद्धावस्था में। इस अवस्था में शारीरिक व मानसिक क्षमता का ह्रास होने लगता है, स्मरण शक्ति कम होने लगती है। तो ये होती है वृद्धावस्था। अब इसका जैसे पहला टॉपिक था, मूल रूप से हमने बताया था कि तीन रूपों में से ज्यादातर पढ़ा जाता है, शेष अवस्था, बाल्यावस्था तथा किशोर अवस्था। तो मैं आपको शेष अवस्था, बाल्यावस्था, किशोर अवस्था के अलग अलग टॉपिक्स करवाऊंगी। तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा शेष अवस्था। तो शेष अवस्था की विशेषताएं थी, यह मानक विकास की दूसरी अवस्था होती है। पहली अवस्था कौन सी होगी? गर्भावस्था हो गई। तो ये क्या होगी? दूसरी अवस्था हो गई। पहली क्या है? गर्भकाल। इस अवस्था में बालकों को जो भी कुछ बनना होता है बन जाता है, यानी पांच वर्ष की आयु तक 90 परसेंट मस्तिष्क विकसित हो जाता है और पांच वर्ष की आयु में संज्ञानात्मक विकास प्रारंभ हो जाते हैं। ये पहला टॉपिक हुआ, मतलब पहली लाइन हुई। सेकंड पॉइंट है इसका, शेष अवस्था के प्रथम तीन वर्षों में शिशु का शारीरिक विकास काफी तीव्रता से होता है। इसको पूर्व शेष अवस्था कहते हैं। जो तीन वर्ष तक, जो तीन वर्षों तक उसका विकास हो रहा है, उसे क्या कहते हैं? पूर्व शेष अवस्था कहते हैं। बाद के दो वर्षों में मतलब पाँच वर्ष तक का हो गया शेष अवस्था, ज़ीरो से लेके ज़ीरो नहीं बोलते वैसे, जन्म से लेके पाँच वर्ष तक का हो गया, वो क्या हो गई? पूरी शेष अवस्था हो गई। अगर शेष अवस्था को हमने दो पार्टों में विभाजित किया तो पहला क्या हो गया? पूर्व शेष अवस्था, और पूर्व शेष अवस्था क्या हो गई? तीन वर्ष तक की। और जो तीन वर्ष तक की जो अवस्था होता है, उसी में बच्चों का नाइन्टी परसेंट विकसित जो मस्तिष्क है वो विकसित हो जाता है, बाद का टेन परसेंट अन्य अवस्थाओं में होता है। तो बाद के दो वर्षों में अपेक्षाकृत विकास की गति धीमी भी पड़ जाती है, मतलब शुरू के जो तीन वर्ष होते हैं उसमें विकास की जो होती है वो बहुत तीव्र होती है, उसके बाद धीमी पड़ जाती है, उसे क्या कहते हैं? उत्तर शेष अवस्था कहते हैं। शिशु की मानसिक क्रियाएँ जैसे ध्यान, स्मृति, कल्पना, संवेदना आदि में विकास तीव्र गति से होता है और लगभग सभी मानसिक शक्तियाँ कार्य करने लगती हैं। इसमें जो क्या होता है, ध्यान, स्मृति, कल्पना, संवेदना आदि की जो है बहुत तीव्र गति से इनका विकास होता है और जो है शक्तियाँ इनकी क्या है, लगभग सारी मानसिक शक्तियाँ इनका क्या करने लगती है, कार्य करने लगती हैं। शिशु में जिज्ञासा की प्रवृत्ति बहुत होती है। वह अपने खिलौनों को विभिन्न प्रकार से प्रयोग करता है। बार बार ज़मीन पर फेंक कर आवाज़ का अनुभव करना या फिर खिलौनों को अलग अलग कर देना उनकी जिज्ञासा को दर्शाता है। जैसे हम जानते हैं बचपन में बच्चे खिलौना तो लेके आते हैं, तोड़ फोड़ करने लग जाते हैं, तो उनकी ना नई नई चीजें बनाएँगे कि उसे जोड़ के फिर दोबारा बना देंगे, उसी को अलग अलग तरह के एक्सपेरिमेंट करने लगते हैं। मतलब क्या है, उन्हें ना अंदर देखने की किसके अंदर क्या है, क्या क्या चीज बन सकती है, बहुत जानने की लालसा होती है उनके अंदर। तो शिशु के सीखने की प्रक्रिया बहुत तीव्र होती है। गैसेल के अनुसार बालक प्रथम छह वर्षों के बाद के बारह वर्षों से, मतलब जो बाद के बारह वर्ष हैं और पहले के जो छह वर्ष है ना, छह वर्षों में ज्यादा सीख लेगा बारह वर्ष की अपेक्षा। शिशु में अच्छी और बुरी बातों का ज्ञान नहीं होता क्योंकि वह समाज से अलग होता है, क्योंकि उसका व्यक्तित्व अंतर्मुखी, जो शिशु होता है शेष अवस्था में जो उसका व्यक्तित्व होता है वो क्या होता है, अंतर्मुखी होता है। बाल अवस्था में बाह्यमुखी होता है और किशोर अवस्था में उभयमुखी होता है, ये ध्यान रखना। शिशु में अनुकरण द्वारा, मतलब कॉपी करना, शिशु में अनुकरण द्वारा सीखने की प्रवृत्ति होती है। वह अपने माता पिता व भाई बहन के कार्यों तथा व्यवहार का अनुकरण करता है और यदि ऐसा नहीं करता तो वो रोकर या चिल्लाकर व्यक्त करता है। शेष अवस्था के अंतिम वर्षों में समाजीकरण भावना का विकास हो जाता है, मतलब वो समाज के साथ जैसे वो ये ना खेलने लगता है तो उसके समाजीकरण भावना का भी विकास हो जाता है। वह बच्चों के साथ खेलना पसंद करता है तथा अपने खिलौनों से मैं साझा, पहले वो अपना खिलौना का साझा नहीं करता था, फिर बाद में क्या होता है जब वो समाजीकरण भावना विकसित हो जाती है वो तो अपने खिलौनों को भी क्या करता है, साझा करने लगता है। अब आती है शेष अवस्था में शिक्षा का क्या क्या स्वरूप है। तो शिशु अपने विकास के लिए शांत, स्वस्थ और सुरक्षित वातावरण चाहता है, अतः विद्यालय का वातावरण भी इसी प्रकार का होना चाहिए। शेषावस्था के अंतिम भाग में शिशु दूसरे बालकों के साथ मिलना जुलना और खेलना पसंद करता है, अतः उनको अधिक रोकना टोकना नहीं चाहिए ताकि सामाजिकता विकास तीव्र गति से हो सके।
शिशु में आत्म प्रदर्शन की भावना होती है, अतः उसे उसके अनुरूप ऐसे कार्य करने देने चाहिए मतलब जैसा वो चाहता है उसे कर दे, कर देना चाहिए। शिशु को डांटना, पीटना तथा उस पर क्रोध नहीं करना चाहिए, इससे वह उस व्यक्ति का अनुकरण करना बंद कर देता है, जो उसके प्रति ऐसा व्यवहार करता है। शिशु के व्यवहार का आधार उसकी मूल प्रवृत्तियाँ होती हैं, जो उसको दमन नहीं करना चाहिए मतलब उन्हें रोकना नहीं चाहिए, नहीं तो ह्रास होता है उन्हें। शिशु में मानसिक क्रियाओं की तीव्रता होती है, अतः उसे सोचने, विचार करने के अधिक अवसर प्रदान करने चाहिए। शिशु कल्पना जगत में विचरण करता है मतलब इमेजिनेशन ज़्यादा करता है। तो ऐसा करने से उसे रोकना चाहिए। क्यों? क्योंकि मॉन्टेसरी पद्धति में परियों की कहानियों को इसलिए स्थान नहीं दिया गया है क्योंकि वह शिशु की वास्तविकता से दूर रखते हैं। जब मतलब परियों की कहानी में तरह तरह की बातें होती हैं कि ऐसे आ गया, ऐसे आ गया, ये यहाँ से उड़ गई तो ऐसा कुछ होता नहीं है तो वो क्या कल्पना ही तो है। तो वो क्या, अगर हम उसे परियों की कहानी सुनाएँगे तो वो कल्पना जगत में ज़्यादा अपना ध्यान देगा वास्तविक जीवन से। तो शिशु की शिक्षा में कहानियों और सचित्र पुस्तकों का विशिष्ट ध्यान होना चाहिए। मतलब हमने ज़्यादातर देखा होगा, हमें लिखने की अपेक्षा अगर हम चित्र बना के याद करते तो वो जल्दी हमें चीज़ याद हो, हो, होती है और हमारे माइंड में ज़्यादा ज़्यादा देर तक रहती है। तो इसी प्रकार इसने बताया है कि शिशु की शिक्षा में कहानियों और सचित्र पुस्तकों का विशिष्ट स्थान होना चाहिए। इसकी उपयुक्तता के संबंध में क्रो एंड क्रो ने कहा है कि पाँच वर्ष का शिशु कहानी सुनते समय उससे संबंधित चित्रों की पुस्तकों में देखना पसंद करता है। शिशु को खेल द्वारा शिक्षा देनी चाहिए, क्योंकि स्ट्रेन के अनुसार शिशु अपने एवं अपने संसार के बारे में अधिकांश बातें खेल के माध्यम से सीख लेता है। इसीलिए सबसे ज़्यादा जो प्रभावकारी जो पद्धति होती है, वो खेल के द्वारा ही स्कूलों में कराई जाती है, पढ़ाया जाता है, सिखाया जाता है, ताकि बच्चा अच्छे से सीख सके। तो आज का टॉपिक हम यहीं पे समाप्त करते हैं, शेष अवस्था पर। नेक्स्ट टॉपिक हमारा होगा बाल्यावस्था, जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में बनाएँगे। आई होप आपको सबको अच्छा लगा होगा। Thank you.